Hallelujah, praise the Lord. प्रभु यीशु मसीह में मेरे सभी बहन भाइयों को जय मसीह की। मैं आप सबका स्वागत करती हूँ जीवित परमेश्वर की जीवित हजूरी में, जिसमें आने के बाद आपका जीवन कभी भी सेम नहीं रहता और आप परमेश्वर की आशीषों को अपने जीवन में हासिल करते हैं। आज की इस वीडियो में हम परमेश्वर के पवित्र वचन को मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से पढ़ेंगे। आज का ये सामर्थी वचन परमेश्वर के दास प्रेरित ankur narula जी के द्वारा लिखा गया है और हमारा ये विश्वास है कि जब आप इन पवित्र वचनों को सुनेंगे तो आप अपने जीवन में, अपने आत्मिक जीवन में आगे बढ़ेंगे। तो पूरे विश्वास के साथ इन पवित्र वचनों को पूरा सुने। आज का सामर्थी वचन, अपने शरीर को होम बलि करके चढ़ाएं। जैसा कि परमेश्वर के पवित्र वचन लेव्य व्यवस्था एक अध्याय उसके तीन वचन में लिखा है, यदि वह गाय बैलों में से होम बलि करे तो निर्दोष नर मिलाप वाले तंबू के द्वार पर चढ़ाए कि यहोवा उसे ग्रहण करे। मेरे प्रियो, परमेश्वर ने पुराने नियम में बलियों को चढ़ाने के लिए कहा था। पहली थी होम बलि, दूसरी थी अन्न बलि। पुराना नियम इसलिए बनाया गया था ताकि नए नियम में जब प्रभु यीशु मसीह की कुर्बानी के बाद आप उसे पढ़ो तो आप उसका आत्मिक मतलब समझो। अब परमेश्वर हमें गायें, बैल, बकरी, भेड़ और कबूतर चढ़ाने के लिए नहीं कहते। लेव्य व्यवस्था एक के तीन वचन में लिखा है कि और वह उसकी आंतड़ियों और पैरों को जल से धोए और याजक सबको समीप ले जाकर वेदी पर जलाए कि वह होम बलि और यहोवा के लिए सुखदायक हवन ठहरे। पवित्र बाइबल कहती है कि जब आदम और हवा ने पाप किया तो परमेश्वर ने एक भेड़ की कुर्बानी देकर उन्हें चमड़े के अंगरखे पहना दिए। जब परमेश्वर ने अपने प्यार को दर्शाया तो वह उस भेड़ की कुर्बानी करता है जो आने वाले समय में यीशु मसीह का एक प्रतिबिंब था। तो कुर्बानी इसीलिए होती थी ताकि परमेश्वर और इंसान करीब आए। होम बलि का मतलब ये था कि जब तुम किसी पशु को चढ़ाओगे तो उसे पूरा चढ़ाओगे और उसकी आंतड़ियों को धोओगे। जब आप पशु की आंतड़ियों को खोलेंगे तो उसमें गोबर निकलता है। तो परमेश्वर ने कहा, उसे गोबर सहित मत चढ़ाना, उसकी आंतड़ियों को पहले साफ करना, पानी के साथ उसकी आंतड़ियों को धोकर उसकी आंतड़ियों से गोबर को अलग कर देना और उसके पाँव को धोना, क्योंकि पाँव पर भी गोबर लगा होता है।
फिर परमेश्वर ने कहा, अगर वह कबूतर हो तो उसकी गाल थैली को निकालकर मल सहित फेंक देना, उसके गोबर को मत चढ़ाना। परमेश्वर ने कहा, जब ऐसी कुर्बानी मेरे पास आएगी तो मैं उसे सुगंधदायक ग्रहण योग्य बलिदान के रूप में ग्रहण करूंगा। आज जब प्रार्थना जिस शरीर से निकलती है, क्या वह शरीर साफ है या गंदा है? यानी आपका आत्मिक शरीर, आपका आत्मिक आदमी जो आपके अंदर रहता है। आज जब इस शरीर को, जो किराए का मकान है, जो आपको दिया गया है, जब आप परमेश्वर के सामने प्रार्थना करते हैं, आप जब कोई बलि देते हैं या कुछ बोलते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि जहां गोबर, गंदगी, पाप होगा, परमेश्वर उस बलि को ग्रहण नहीं करेगा। क्योंकि जब परमेश्वर ने आपसे बात करनी होती है और जब आप परमेश्वर की उपस्थिति में होते हैं, तब आप अपने आप को साफ करते जाते हैं। इस बात से मैं अपने आप को साफ करता हूँ। जब अपने आप को साफ करते जाते हैं अपने प्रार्थना कमरे में तौबा के साथ, फिर आप अपनी प्रार्थना को चढ़ाना शुरू करते हैं। और जब आपकी प्रार्थनाएं स्वीकार योग्य होती है तो परमेश्वर आपको रेमा वचन देता है। वह आपके हृदय से बात करता है। अगर आप क्लोज परमेश्वर के सेवक हैं तो वह आपसे बोलकर बात करता है। अगर आप विश्वासी हैं तो वह आपके दिल से बात कर सकता है। और जब वह आपके दिल से बात करता है तो वह इस तरह से बात करता है कि सेवकाई में किस तरह काम करना है। फिर जैसे ही आप उस चीज़ को फॉलो करने लगते हैं तो आप देखते हैं कि आपका परिणाम आना शुरू हो चुका है। मेरे प्रियो, अगर आपको सूर्य की तरह चमकना है तो सूर्य की तरह जलना भी सीखना होगा। ठंडे रहकर आप चमक नहीं सकते और अपनी रोशनी को पहुंचा नहीं सकते। और आपका शरीर एक ऑफरिंग, एक बलि है। परमेश्वर अब आपके भेड़ों, बैलों और बकरों को नहीं मांग रहा। अगर आप व्यभिचार करने का मौका मिलने पर अपने शरीर को नियंत्रण करते हैं तो ये एक ऑफरिंग है। आप अपनी इच्छाओं को सैक्रिफाइस करते हैं, आप प्रार्थना में बैठते हैं, ये एक बलि है। जब आप अपने आप को साफ रखकर अपनी प्रार्थनाओं को परमेश्वर के आगे चढ़ाओगे तो वह आपसे बात करेगा। जब आप अपने शरीर को लिविंग सैक्रिफाइस बनाकर अपने अंगों को धर्म के हथियार होने के लिए सौंप कर परमेश्वर से मांगोगे तो वह आपको देगा। आज क्यों जवान लोग संघर्ष कर रहे हैं? क्योंकि एक तरफ वह प्रार्थना कर रहा है, दूसरी तरफ वह अपनी गर्लफ्रेंड से रात को बातें कर रहा है।
एक तरफ वह चर्च आ रहे हैं, दूसरी तरफ वह ब्लू मूवीज देख रहे हैं। इसीलिए वह संघर्ष कर रहा है, क्योंकि उसकी कुर्बानी साफ नहीं है, उसकी कुर्बानी में गंध मिला हुआ है। तब फिर बाइबल कहती है कि परमेश्वर के सैक्रिफाइस को जब आप नियम से नहीं चढ़ाएंगे तो वह कभी भी कबूल नहीं होगी। इसीलिए जब भी आप सैक्रिफाइस करते हैं तो आप अपने छुटकारे को पाते हैं। आमीन। प्रार्थना। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ और प्रार्थना करती हूँ, परमेश्वर मैं आज से मैं अपने शरीर को जीवित बलिदान करके चढ़ाऊंगी और पवित्रताई में रहूंगी, ताकि मैं आपसे रेमा वचन को ले सकूं। प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम में हम इस प्रार्थना को मांगते हैं। आमीन और आमीन और आमीन। आज के इस पवित्र वचन के पढ़े और सुने जाने के द्वारा परमेश्वर आप सबको बहुतायत से आशीषित करे। सबको जय मसीह की।